चाहे हो आपका सेल्फ ड्राइविंग कार या हो आपका ट्रैफिक का चालान हाई स्पीड वाला, ये radar है, कुछ भी कर सकती है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम समझेंगे कि radar क्या है, कैसे काम करता है और कैसे ये इतना कैपेबल बन जाता है, चाहे आपका सेल्फ ड्राइविंग कार हो, चाहे ट्रैफिक पुलिस हो, चाहे नासा हो, इसरो हो, radar यूज़ करना ही पड़ता है, इसका कोई अल्टरनेटिव नहीं मिलता। तो चलिए without any further delay let's roll it. तो गाइज I know start काफ़ी इंटरेस्टिंग रहा है, तो कंटिन्यू करते हैं इस वीडियो को और लाइक शेयर करना, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन सिलेक्ट करना ताकि ऐसे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिले। ना radar क्या है? तो दोस्तों radar की अगर हम बात करते हैं तो बेसिकली ये हमारे चारों तरफ है, हर एक जगह पे radar यूज़ हो रहा है ना। आप बात कर लो चाहे रेडियो स्टेशन की, इनमें भी एक टाइप का radar जैसा ही technology होता है, इसको हम आगे समझेंगे। इसका, इसके अलावा आप बात कर लो एयर ट्रैफिक कंट्रोल की, मतलब वो तो हर जगह ही है यार, जहाँ भी फ्लाइट्स जा रहे हैं A to Z source to destination आपको radar मिलता है। इसके अलावा अगर आप बात करते हो जो आपका ट्रैफिक पुलिस चालान काटता है हाई स्पीड का, वहाँ पे भी radar का यूज़ होता है। नासा जो यूज़ करता है radar को, सैटेलाइट को और अर्थ, मून, इन सारी चीज़ों को मैप करने के लिए, साथ ही इसरो भी करता है। और यहाँ पे तो radar एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा technology है जो काम करता है रेडियो फ्रिक्वेंसी के ऊपर। ना बात करते हैं यहाँ पे समझने वाली कुछ चीज़ें हैं, तो सबसे पहले समझेंगे radar में यूज़ किए जाने वाले doppler effect के बारे में। doppler effect को समझने से पहले एक चीज़ समझना होगा कि इको जो होता है वो क्या होता है। ना दोस्तों, आ, हम में से बहुत सारे लोग पहाड़ियों पे गए हैं एंड आपने देखा होगा जब भी आप चिल्लाते हो तो आपका ही साउंड इको होके आपको सुनाई देता है एक डिले के बाद। डिले क्यों होता है? क्योंकि साउंड को ना ट्रेवल करने में थोड़ा टाइम लगता है, जाके टकराता है, फिर वो आता है, तब आपको सुनाई देता है। समझिए, यहाँ पे साउंड की बात कर रहे हैं, लेकिन radar में technology थोड़ी सी अलग है। तो यहाँ पे साउंड को अगर हम समझ गए उस technology को भी समझ जाएंगे। तो अगर आपको किसी चीज़ का डेप्थ जानना हो तो अगर आप किसी कुएं के पास हो, अगर आप कुएं में चिल्ला देते हो, वो साउंड कितने देर में आता है, इसको साउंड के स्पीड के साथ कैलकुलेट करके आप डिसाइड कर सकते हो कि कितना डेप्थ है उस कुएं का, क्योंकि साउंड ट्रेवल करेगा, ट्रेवल करके रिटर्न आएगा, मतलब आपको जो डिस्टेंस मिलेगा, जो वो अगर आप साउंड के स्पीड से कैलकुलेट कर लेते हो ना, साउंड को कितना टाइम लगा जाने आने में, उसको हाफ कर देते हो, तो आपको ऑलमोस्ट एक्यूरेट एक रिजल्ट मिल जाएगा। ना यहाँ पे दोस्तों चलो एक साउंड का जो स्पीड है उसको पकड़ते हैं 600 माइल्स पर आवर। नाउ बात करते हैं doppler radar के बारे में। तो doppler effect क्या है इसको हम समझते हैं। ना अब हम साउंड के जगह पे रेडियो फ्रिक्वेंसीज का इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पे साउंड क्यों नहीं यूज़ करेंगे, क्योंकि बेसिकली साउंड का रेंज कम है, फिर साउंड में इंटरफेरेंस बहुत ज़्यादा आते हैं और भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स आ जाते हैं, तो इसलिए अब हम शिफ्ट करते हैं रेडियो फ्रिक्वेंसी की तरफ। कंसेप्ट सेम है, जब आप रेडियो फ्रिक्वेंसी को भेजते हो कहीं पे, वो बाउंस करके रिटर्न आता है। तो हम कैलकुलेट कर सकते हैं कि रेडियो फ्रिक्वेंसी तो लाइट के स्पीड से जाता है, तो उसको कैलकुलेट करके हम निकाल सकते हैं कि जो सामने वाला चीज़ है हमारा डिस्टेंस कितना है उससे। तो यहाँ पे ये चीज़ आप समझ गए होंगे। तो अब समझते हैं doppler effect क्या होता है। ना दोस्तों मान लो हमको ट्रैक करना है किसी मूविंग ऑब्जेक्ट को, और मान लो सपोज सपोज फॉर एग्जांपल कि ट्रैफिक पुलिस है, वो ट्रैक करना चाहता है कि आपका गाड़ी कितने स्पीड में आ रहा है। ना यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे हम लोगों ने देखा कि बेसिकली जो हमारा रेडियो फ्रिक्वेंसी है वो जा रहा है, जाके टकरा के रिटर्न आ रहा है, तो हम कैप्चर कर रहे हैं, इससे हम डिस्टेंस पता कर रहे हैं, राइट। ना इसको अगर हम ऐसे हिसाब करते हैं ना तो एक प्रॉब्लम आ जाता है। एक प्रॉब्लम क्या आ जाता है कि यार पेड़ पौधे भी तो हैं और मुझको ट्रैक करना है सिर्फ मूविंग ऑब्जेक्ट को, तो ऐसे में हमको क्या करना होगा, ऐसे में अब हम एक चीज़ बात करते हैं। तो मान लो आप एक गाड़ी लेके जा रहे हो, पिच शिफ्ट होता है कैसे, आपके आप अगर मेरे सामने से जाते हो ना गाड़ी लेके, जैसे क्रॉस करोगे वो उसी टाइम पे अगर आप एक हॉर्न बजाते हो तो आप सामने से जब आओगे तब जो हॉर्न का साउंड होगा वो जब पीछे से मैं सुनूंगा आप क्रॉस करने के बाद तो साउंड चेंज हो जाएगा। ये आप नोटिस करना, इसको कहते हैं पिच, पिच शिफ्ट। क्यों होता है, तो देखो यहाँ पे ये कंसेप्ट लो कि जैसे मान लो मैंने एक रेडियो फ्रिक्वेंसी या साउंड वेव जो भी छोड़ा, ठीक है, अब आप इस स्पीड में आ रहे हो, ठीक है, और जैसे ही आपका टकराएगा ये जब रिटर्न करेगा ना ये थोड़ा कॉम्प्रेस हो जाएगा, लेकिन जो ऑब्जेक्ट अभी स्टेबल है उससे टकरा के जब जाएगा ना तो वो कॉम्प्रेस नहीं होगा, वो बेसिकली नॉर्मल रिटर्न करेगा जिस पिच में था। तो इससे हमको पता चल जाएगा कि गाड़ी कितने स्पीड में है, कितने डिस्टेंस में है, सब कुछ कैलकुलेट किया जा सकता है इस पिच शिफ्ट से, कितना पिच शिफ्ट हुआ है, इससे हम लोग सब कुछ पता कर सकते हैं। और इसी को कहा जाता है डॉपलर फ्रीक्वेंसी शिफ्ट या फिर डॉपलर पिच शिफ्ट। नाउ हमको क्या करना है, सिंपली फिल्टर आउट कर देना है जिनका पिच शिफ्ट नहीं हुआ है, जब हम रेडियो फ्रिक्वेंसी का ब्लास्ट करेंगे थोड़े सेकंड के लिए और उसके बाद उसको रोक देंगे, रिसीवर अब रिसीव करेगा, ऐसे काम करता है। और यहाँ पे जो टाइम लगा है रिटर्न आने में ना, उससे पता चल जाएगा कि कितने डिस्टेंस में ऑब्जेक्ट है और इसके बाद जो पिच शिफ्ट हुआ है उसको यूज़ करके हम फिल्टर कर देंगे नॉन पिच शिफ्ट ऑब्जेक्ट्स को, और ऐसे हमारा जो नॉइज़ है, आसपास का सराउंडिंग का नॉइज़ है, वो हट जाएगा, बस हमारे पास रह जाएगा प्योर डेटा मूविंग ऑब्जेक्ट का। तो दोस्तों ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा technology है जिससे हम लोग मूविंग ऑब्जेक्ट को ट्रैक करते हैं बहुत ही प्रिसाइजली, जैसे एयर ट्रैफिक कंट्रोल की बात कर लो या फिर आप सैटेलाइट्स की बात कर लो या फिर ट्रैफिक पुलिस जब आपको हो ट्रैक करता है कि आपका स्पीड कितना है उसकी बात कर लो, तो यहाँ पे फिल्टरेशन होता है doppler effect को यूज़ करके, डॉपलर फ्रीक्वेंसी शिफ्ट जिसमें होता है उसी ऑब्जेक्ट को रखा जाता है, बाकी, बाकी ऑब्जेक्ट्स में ध्यान नहीं दिया जाता क्योंकि वो नॉन मूविंग है, हमको मूविंग ऑब्जेक्ट की ज़रूरत है। अब यहाँ पे अलग-अलग टाइप के रेडार्स होते हैं, जैसे ग्राउंड बेस्ड radar होते हैं, इसके बाद एयर बेस्ड radar होते हैं, इसके अलावा सी डब्ल्यू radar और पल्स radar भी होते हैं। ये सारी चीज़ें डिफरेंट है, इसको अगर मैं कवर करने जाऊँ काफ़ी लंबा वीडियो हो जाएगा, तो इसमें मैं नहीं बात करने वाला इन टेक्नोलॉजीज़ के बारे में। इसके अलावा लाइडार भी होता है जो लेज़र को यूज़ करके ट्रैक करता है मूविंग ऑब्जेक्ट्स को या फिर बेसिकली लाइट को यूज़ करके। तो यहाँ पे काफ़ी इंटरेस्टिंग technology है ये। अगर आपको और डेप्थ में इन सारे चीज़ों को जानना है तो दोस्तों कमेंट्स में ज़रूर लिखना। तो आशा करता हूँ ये छोटा सा वीडियो इंटरेस्टिंग रहा होगा और आपने समझा होगा कि radar क्या है और कैसे काम करता है। और अगर आपको समझ में आ गया तो दोस्तों लाइक कर देना इस वीडियो को और शेयर कर देना उन दोस्तों के साथ जिनको आप चाहते हो कि पता चले कि radar क्या होता है और कितना इंटरेस्टिंग technology है। अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना ताकि मेरे ऐसे वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो इसी के साथ दोस्तों ख़त्म करूंगा इस वीडियो को। Take care of yourself and all notification ज़रूर सिलेक्ट करना। Have a great day ahead. I'll see you next video. Bye bye and see ya.